Well, in this video, we will try to attempt the questions uh, from the exercise. So our first question is question is 2.1 and this is part A. इसमें हमें कुछ ब्लैंक्स जो हैं उनको फिल करना है। यहाँ देखिए हमारे पास सवाल कुछ दिया गया है कि find the the volume of the cube जिसकी साइड एक सेंटीमीटर है उसका जो वॉल्यूम है आपने मीटर के यूनिट्स में निकालना है। सो, हम सॉल्यूशन लिखते हैं the side side of a cube. तो क्यूब की साइड दी है वन सेंटीमीटर। ओके, हम यदि वॉल्यूम ऑफ the cube निकालें तो वॉल्यूम ऑफ ए क्यूब क्या होगा, वो होगा एल क्यूब। ठीक है, जितनी साइड दी है उसको आप तीन बार मल्टीप्लाई कर दें। सो वॉल्यूम क्या आना चाहिए जी, ये one centimetre into one centimetre into one centimetre. तो अब आप क्या करें, सी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू वो यहाँ सब्सटीट्यूट कर दें and you are left with metre only. So volume आपके पास आ जाएगा ten to the minus two metre into ten to the minus two metre into ten to the minus two metre, क्योंकि सी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो ten to the minus two होता है, उसकी जगह आप रिप्लेस कर दें और आपके पास मीटर ही रह जाएगा। अब देखिए ये बन जाएगा टेन टू माइनस टू, ये बेस सेम है और तो पावर ऐड हो जाएंगे। This is minus two plus minus two plus minus two metre cube. So this is equal to ten to the minus six meter cube. So this is the final answer of the question. So we can write this uh, volume of this cube in uh, the unit of meters. It is 10 to the power minus 6 meter cube. So this is the final answer of the question. Okay, so अब हम चलते हैं अगले पार्ट की ओर। हमारे पास है question number 2.1 part B. Okay, अब हमारे पास है कि surface area of a solid cylinder. हमारे पास सॉलिड सिलेंडर का सरफेस एरिया हमने निकालना है, उसके जो यूनिट होंगे, ये देखिए हमसे जो पूछा गया है हमने निकालना है सरफेस एरिया, और इसको हमने निकालना है इसकी किस यूनिट्स में, मिलीमीटर स्क्वायर के यूनिट्स में निकालना है। ओके, जिसमें रेडियस हमारे पास दी हुई है, जो रेडियस है this is 2.0 centimetre, जो हाइट है जो हाइट है वो है 10.0 सेंटीमीटर। हम क्या करेंगे, यदि हमें फाइनल आंसर हमारा मिलीमीटर में होना चाहिए तो हम यहाँ यूनिट को मिलीमीटर में कन्वर्ट कर देते हैं। So in the in millimetres this length is equal to radius अब हम दोबारा लिखते हैं रेडियस इन मिलीमीटर्स क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी 2.0 सेंटीमीटर। आप ऐसा करें कि 2.0, आ, आ, आप ऐसा करें एम से गुणा कर दें और एम से भाग कर दें, तो भाग वाले को हम लिख देंगे माइनस वन की पावर में, सी ऑलरेडी है, एम हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, सी एम तो ऑलरेडी है, तो हमने जिस टर्म से गुणा किया उसी से भाग कर दिया। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसमें जो मीटर का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है, मी, सॉरी मिली का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो टेन टू माइनस थ्री, तो यहाँ हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं, we will have 2.0। अब ये वाला पार्ट हमें नहीं चाहिए, तो इसमें मैं लिख दूंगा टेन टू पावर माइनस थ्री की पावर माइनस वन, और सी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो टेन टू माइनस टू होता है, and you are left with millimetre. तो ये बन जाएगा 2.0 क्रॉस टेन टू पावर थ्री और माइनस टू मिलीमीटर। आपके पास आ गया टू, यहाँ से ten to power one is ten, ये आ जाएगा ट्वेंटी मिलीमीटर। ओके, इसी तरीके से जो हाइट है, अब हाइट को आप मिलीमीटर में चेंज कर लीजिए, तो आपके पास आ जाएगा टेन पॉइंट ज़ीरो, सी का न्यूमेरिकल वैल्यू होता है टेन टू माइनस टू, और आप मिली का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगा वो होगा टेन टू पावर माइनस थ्री की पावर माइनस वन मिलीमीटर। ये प्रोसेस जो है वो ऊपर वाला ही रहेगा इसको करने के लिए। तो ये आपके पास आ जाएगा ten point zero cross ten to minus two, और यहाँ से आ जाएगा प्लस थ्री मिलीमीटर। तो ये बन जाएगा, आ, इस पार्ट से आएगा ten to power plus one means ten, तो ये आ जाएगा हंड्रेड मिलीमीटर। ओके, अब हम लिखते हैं कि जो एरिया ऑफ द सिलेंडर क्या होता है, area of, of a solid cylinder. Solid cylinder का एरिया क्या होगा, this is two pi r bracket में एच प्लस आर. तो यहाँ आप लिख दें टू पाई की जगह twenty two by seven, R की जगह आप लिख सकते हैं ट्वेंटी मिलीमीटर और एच की जगह आप लिख सकते हैं hundred plus twenty. So this is two cross twenty two by seven into twenty into one twenty, ये आ जाएगा मिलीमीटर स्क्वायर। ओके, अब यदि आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये सॉल्व करने के बाद आपके पास एरिया आ जाएगा This is one point five, one point five cross ten to power four millimetre square. So this is the final answer of question. और यहाँ से हम ये सीख रहे हैं कि किस तरीके से हम यूनिट को कन्वर्ट करते हैं। ओके, अब थर्ड प्रॉब्लम जो है इसमें आपको कुछ सिखाया गया होगा और हम देखते हैं इसमें क्या सीखने को मिलेगा। Question number 2.1 part C. इसमें कहा गया है कि एक व्हीकल जो है वो इस स्पीड से मूव करता है, स्पीड ऑफ व्हीकल दिया हुआ है। This is speed of a vehicle. Vehicle की जो स्पीड है आ, वो है 18 किलोमीटर, 18 किलोमीटर पर आवर। मतलब वो यदि वो एक घंटा चलता है आपका व्हीकल तो 18 किलोमीटर दूर चला जाएगा, ये इसका मतलब है। आपसे पूछा है कि वो आ, यहाँ है टाइम जो है वो है 1 सेकेंड। आपसे पूछा है कि वो इतने स्पीड से एक सेकेंड में कितने दूर चला जाएगा, कितने मीटर दूर चला जाएगा। How much metre will it cover in just 1 second. Okay, so हम जानते हैं कि जो स्पीड होता है, जो डिस्टेंस होता है ना, देखिए डिस्टेंस यदि आपको निकालना है तो उसका फार्मूला होगा स्पीड इनटू टाइम। स्पीड को आप टाइम से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास स्पीड है 18 किलोमीटर पर आवर और टाइम है 1 सेकेंड। हमसे पूछा है कि मीटर में होना चाहिए आपका आंसर, तो आपको किलो की जगह उसका न्यूमेरिकल वैल्यू पुट कर देना है और आवर की जगह भी उसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू सेकंड में है उसको पुट कर देना है। तो हम जानते हैं जो 1 किलो का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो टेन टू पावर थ्री होता है और 1 आवर is equal to छत्तीस सौ सेकेंड होते हैं। तो एक सेकेंड की जगह आप क्या पुट कर सकते हो, सॉरी यहाँ तो सीधा 1 आवर ही है ना, तो इसको 1 आवर ही रहने देते हैं। चलो, तो यहाँ हमारे पास डिस्टेंस डी आ जाएगा 18, किलो की जगह हम लिख देंगे 1000 और यहाँ रह जाएगा मीटर डिवाइडेड बाय आवर की जगह आप लिख देंगे 3600 सेकेंड इंटू यहाँ 1 सेकेंड है। अब सेकंड के साथ सेकंड कैंसिल हो जाएगा, we are left with 18 into 1000 into 1 divided by 3600। दो जीरो के साथ दो जीरो यहाँ कट जाएगी और अठारह कम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, दो और यहाँ पाँच आ जाएंगे। तो ये you are left with 5 और ये मीटर। ओके, सो इसका मतलब हुआ कि एक सेकंड में इस स्पीड से जो आपका व्हीकल है वो 5 मीटर दूर चला जाएगा। This is the simple answer of the question. आगे चलते हैं। Uh, 2.1, Now this is, uh, question number 2.1 and now here part D. तो डी पार्ट में जो है वो ये कहा गया है कि relative velocity, relative density of lead क्या है। So relative density of lead is, relative density of lead and this is given to us, this is 11.3। Okay, और हमें इस डेंसिटी को निकालना है, हमें निकालना है density of lead in terms of gram centimetre cube and in terms of kilogram metre cube, इसकी टर्म में निकालना है। तो हम जानते हैं कि जो रिलेटिव डेंसिटी का फार्मूला होता है ना, वो होता है density of any substance. This is density of any substance, this is density of any substance divided by density of water, this is density of water. Okay, अब हमसे डेंसिटी ऑफ लेड पूछा है तो हम ऐसा यहाँ लिख सकते हैं, डेंसिटी ऑफ लेड क्या होगा, relative density into density of water. तो रिलेटिव डेंसिटी दिया है, this is 11.3 and density of water क्या होता है, वाटर होता है 1000 किलो और 1 मीटर क्यूब के वॉल्यूम में। ओके, तो इसका आंसर सीधा सीधा ये आ जाएगा by 10 into 1000 kilogram by metre cube. तो ये कैंसिल हो जाएगा, आपके पास आ जाएगा 11300 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अब ये वाला तो आस्पेक्ट हमारा पूरा हो गया कि हमारी जो रिलेटिव डेंसिटी है वो यदि इसको किलोग्राम पर मीटर क्यूब की रेंज में निकालना है तो आपके पास ये आंसर न्यूमेरिकल वैल्यू आ जाएगी। बट यदि आप इसको ग्राम बाई सेंटीमीटर क्यूब में निकालना है तो क्या से करेंगे? Now relative density of lead, sorry density of lead now, इसको हम लिख दें पहले, ये देखो यहाँ से सीधा सीख लेना है, यहाँ हम किलो की न्यूमेरिकल वैल्यू भर देंगे वो 1000 होती है, तो यहाँ बच जाएगा ग्राम। और नीचे मीटर क्यूब के लिए आप क्या करेंगे, आप सी से मल्टीप्लाई करेंगे और सी से डिवाइड कर देंगे। तो आपके पास क्यूब है ना, तो आप सी क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे और सी माइनस क्यूब से इसको मतलब सी क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे, सी क्यूब से डिवाइड कर देंगे, तो सी जब ऊपर आएगा तो माइनस क्यूब हो जाएगा, तो यहाँ बन जाएंगे ऐसे करके। ओके, अब आप यहाँ सी का न्यूमेरिकल वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दीजिए, आपके पास आ जाएगा 11300 और यहाँ आ जाएगा 1000, यहाँ बचेगा ग्राम, और यहाँ इसको और इसको जोड़ के बचेगा सेंटीमीटर क्यूब, और इस पार्ट में आप यहाँ भर देंगे टेन टू पावर माइनस टू और इसकी पावर आएगी माइनस थ्री, तो ये बन जाएगी प्लस सिक्स। तो, अ, ये बनेगा eleven three double zero into one thousand divide by ten plus six means one two three four five six, और यहाँ आएंगे gram divide by centimetre cube. अब काट दीजिए, तीन जीरो यहाँ से चली जाएंगी और दो जीरो यहाँ से चली जाएंगी, आपके पास बचेगा this is eleven point three gram per centimetre cube. So यदि आपको ग्राम सेंटीमीटर क्यूब में डेंसिटी ऑफ लेड निकालना है तो उसका आंसर ये आ जाएगा, और यदि किलोग्राम पर मीटर क्यूब में निकालना है तो आंसर आपका ये होगा। So this is beautiful learning from this, uh, uh, part of the question. अब हम चलते हैं question number, now we have question number 2.2. So here we have question number 2.2. इसमें कहा है कि, uh, fill in the blanks by suitable conversion of units. तो 2.2 का जो ए पार्ट है उसमें कहा गया कि आप एक kilogram metre square second minus two को आप कन्वर्ट करिए ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर और सेकंड माइनस टू में। तो इसमें हम क्या करेंगे, हमें के को हटाना है फर्स्ट थिंग। दूसरा पार्ट, यहाँ आपको सी को ऐड करना है। तो हम देखिए कैसे करते हैं, हम ऐसा करते हैं, आ, के को हटा दिया तो के का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है टेन टू पावर थ्री होता है, तो हम यहाँ लिख देंगे वन थाउजेंड, यहाँ ग्राम बच जाएगा। यहाँ आप ऐसा करिए, आप सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दीजिए और सी स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए। वापस जब लिखेंगे तो सी की माइनस टू आएगा और सेकंड माइनस टू ही आपको चाहिए, तो उसकी जगह हम ऐसा कर देते हैं, ये आ जाएगा वन थाउजेंड, हमने के की जगह सब्सटीट्यूट कर दिया और आपको यहाँ मीटर स्क्वायर भी है। ओके, अब सेंटीमीटर स्क्वायर आपको चाहिए है तो इस पार्ट की जगह आप न्यूमेरिकल वैल्यू इसकी पुट कर दीजिए। सी की न्यूमेरिकल वैल्यू होती है माइनस टू और इसकी पावर भी माइनस टू है, आगे बच जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर और सेकेंड माइनस टू और यहाँ ग्राम है, वन थाउजेंड का जो ग्राम है वो इस पार्ट में है, राइट। तो अब हम लिखते हैं this is one thousand cross ten to power plus four हो जाएगा और ये आएगा gram centimetre square second minus two. So I think it is a ten to power seven हो जाएगा, this will become ten to power seven time.
तो यहाँ आ जाएंगे ten to power seven gram centimetre square second minus two. तो इस तरीके से हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, right. There is another question, part B, B part of this question. आपको ये बताना है कि एक मीटर में कितने लाइट ईयर्स होते हैं। ओके, सो इसमें बड़ा एक सिंपल कॉन्सेप्ट से हम चलते हैं कि we know that, हम ये जानते हैं, we know that if you have one light year, one light year is equal to, this is 9.46 cross ten to power 15 meter. इसको आपने कुछ इस तरीके से समझना है कि इसका मतलब क्या हुआ। एक लाइट ईयर में को हम ऐसे लिख सकते हैं 1.46 cross ten to power 15 into 1 metre, और यही 1 मीटर आपसे पूछा हुआ है। अब आप इस 1 मीटर को एक साइड अकेला रखिए और 9.46 इंटू टेन टू पावर 15 को दूसरी ओर ले जाइए। Now 1 metre is equal to 1 upon 9.46 cross ten to power 15 light years हो जाएगा। और यदि हम इसको सॉल्व करें तो ये लगभग 10 के बराबर है। It is nearly equal to 10, 9.46 is nearly equal to 10। So 10 into ten to power 15 is, it is nearly equal to ten to power 16 light year. और यदि आपको इस न्यूमरेटर में ले जाना चाहते हैं तो आप इसको लिख दीजिए ten to minus sixteen light years. So this is the second part of this question. अब हम चलते हैं आगे। अब हमारे पास है Question No 2.2 and आप पार्ट सी। सो सी पार्ट में कहा गया है कि आप ऐसा करिए, एक्सेलरेशन दिया हुआ है आपके पास 3.0 मीटर सेकेंड माइनस टू में यदि एक्सेलरेशन है तो आप इस एक्सेलरेशन को किलोमीटर आवर में चेंज कर दीजिए। इसके लिए हम क्या करेंगे जी, इसके साथ किलो ऐड होना चाहिए और सेकंड के का जो के प्लेस में आवर होना चाहिए। तो हम इसको ऐसा करते हैं, हम शुरू करते हैं 3.0 मीटर सेकंड माइनस टू। तो इसको हम क्या करेंगे, आ, 3.0 हम के इनवर्स और के से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि के इनवर्स के साथ के कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब ये है के से मल्टीप्लाई किया, के से डिवाइड कर दिया। तो इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, के ऑलरेडी ऊपर है, जब नीचे वाले के को ऊपर ले जाएंगे तो के के माइनस वन हो जाएगा। तो मैं यहाँ वन से ही मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। तो और यहाँ आप, आप लिख सकते हैं, आ, One hour is equal to छत्तीस सौ सेकेंड हो जाएंगे। तो यहाँ वन सेकेंड किसके बराबर हो जाएगा, one by thirty six hundred second हो, हंड्रेड आवर हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ हम इसको सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो आगे हो जाएगा आपके पास, ये आपके पास आ जाएगा थ्री पॉइंट ज़ीरो। अब के की न्यूमेरिकल वैल्यू होती है टेन टू पावर थ्री और पावर हो जाएगी माइनस वन, तो ऊपर बच जाएगा किलोमीटर और नीचे सेकंड स्क्वायर है तो एक सेकंड की जगह आप भर दीजिए hundred into one upon thirty six hundred hour का स्क्वायर हो जाएगा। अब आपको मात्र इसको सॉल्व करना है क्योंकि आपके यूनिट जो है वो किलोमीटर पर आवर स्क्वायर में आ गए हैं। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, थ्री पॉइंट ज़ीरो यहाँ आएगा ten to power minus three और ऊपर हो जाएंगे छत्तीस सौ गुणा छत्तीस सौ और यहाँ आ जाएगा kilometre per hour square. Okay, तो आप इसको ऐसे ले सकते हैं three point zero cross thirty six hundred cross thirty six hundred divided by ten to minus three को यदि नीचे ले जाएंगे तो वन थाउजेंड बन जाएगा and you are left with kilometre by hour square. तो दो के साथ यहाँ दो जीरो कट जाएंगे, एक जीरो यहाँ कट जाएगी। अब यदि आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो मात्र मल्टीप्लाई करने के बाद आपका जो आंसर है वो पहले आएगा three point triple eight cross ten to power four kilometre per hour square, और इसको आप ऐसे ले सकते हैं up to one decimal place तक थ्री पॉइंट नाइन, because जो एट है ये मोर देन फाइव है इसलिए यहाँ एक ऐड हो जाएगा। So cross this is ten to power four kilometre per hour square. So this is the way to convert this. So we will now shift for, uh, the last question of this 2.2 D part. इसमें आपको दिया गया है कि आप बताइए कि जो जी है, जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का जो वैल्यू है वो है six point six seven cross ten to power minus eleven newton metre square per kilogram square. Okay, इसको हमें कन्वर्ट करना है, अ, सेंटीमीटर क्यूब में सेंटीमीटर क्यूब में second minus two divide by kilogram की जगह ग्राम होने चाहिए। तो हम इसी के अकॉर्डिंग चलेंगे और हम इसको सॉल्व कर देंगे। अच्छा, हम सबसे पहले ऐसा करते हैं, हम एक न्यूटन को रिप्लेस करते हैं। एक न्यूटन होगा एक किलोग्राम और एम ए एक्सेलेरेशन होगा मीटर सेकंड माइनस टू। तो यहाँ सब्स्टिट्यूट करते हैं हम और इसको हम ऐसा लिखें G is equal to six point six seven cross ten to power minus eleven, ये बन जाएगा न्यूटन की जगह हम लिख देंगे kilogram metre second minus two into metre square और नीचे ऑलरेडी है किलोग्राम स्क्वायर। हम सबसे पहले अब इसी पार्ट के ऊपर अपना ध्यान लगाते हैं। तो ये जो पार्ट है अब ये आ जाएगा G is equal to six point six seven cross ten to minus eleven. अब आपको यहाँ के नहीं चाहिए तो यहाँ किलोग्राम के साथ एक किलोग्राम कैंसिल हो जाएगा, you are left with only kilogram in the denominator. Metre की जगह आपको सेंटीमीटर चाहिए, ये है metre cube, you are left with now metre cube second minus two over kilogram. इस टाइम आपके पास ये पार्ट बचता है ना। G is equal to six point six seven cross ten to minus eleven. अब आप यहाँ सी क्यूब के साथ भाग दें और सी क्यूब के साथ मल्टीप्लाई कर दें, ये आएगा metre cube second minus two. यहाँ से आप के वाले पार्ट को रिमूव कर दें तो यहाँ आ जाएगा आपके पास वन थाउजेंड ग्राम आ जाएगा। ओके, अब सी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है वो होता है टेन टू माइनस टू और के का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है वो होता है टेन टू पावर थ्री। दोनों का आप यहाँ सब्सटीट्यूट कर दीजिए, वो हमने के तो ऑलरेडी कर रखा है। अब जी का वैल्यू क्या आ जाएगा six point six seven cross ten to power minus eleven. अब यहाँ आप करेंगे ten to power minus two की पावर माइनस थ्री, ये बन जाएगा, इस पार्ट से बन जाएगा centimetre cube second minus two divided by this is one thousand gram. Okay, so this now G is equal to six point six seven cross ten to power minus eleven cross ten to power plus six and uh, this is centimeter cube second minus 2 over gram. So now G is equal to 6.67 cross 10 to the power minus 11 यहाँ से आएंगे प्लस सिक्स और ये ऊपर चले जाएंगे, थ्री ऊपर चले जाएंगे तो बन जाएंगे minus three, right. This is centimetre cube second minus two per gram. So now G is equal to six point six seven cross ten to power minus eight centimeter cube second minus 2 per gram. So this is all about, uh, this numerical problem. Thank you very much.